नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel novels in audio dot Gaurav में। मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे चैनल पर पुराने, प्रसिद्ध, दुर्लभ, रोमांटिक और थ्रिलर उपन्यास उपस्थित किए जाते हैं और इसी के चलते हमने आपके सामने प्रस्तुत किए गुलशन नंदा जी के आठ उपन्यास, रानू के दो उपन्यास और राजवंश का एक उपन्यास और भी अन्य उपन्यास हमने प्रस्तुत किए। ये सभी उपन्यास आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके अंदर जाकर वीडियोस पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियोस दिखाई दे जाएंगे। सारे उपन्यास पूर्ण रूप से मौलिक रूप में आपके सामने प्रस्तुत किए गए। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि रोमांटिक उपन्यासकारों में गुलशन नंदा, राजवंश, रानू, प्रेम वाजपेयी, इनके अलावा एक दो और उपन्यासकारों को छोड़कर कोई भी ऐसा नहीं है जिसने बहुत अच्छे रोमांटिक उपन्यास लिखे हों। तो इसीलिए आपके सामने प्रस्तुत है आज राजवंश जी का एक बहुत ही रोचक उपन्यास अभिशाप। ये उपन्यास अपने आप में बहुत ही प्रसिद्ध है। यदि आप इसे सुनेंगे दस मिनट भी तो आपको लगेगा कि मैं इस उपन्यास को पूरा सुन लूं, क्योंकि इसमें आपको बहुत अच्छे डायलॉग्स भी मिलेंगे। लेकिन उपन्यास शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप चैनल का सब्सक्राइब कर लें यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, और उसके पास में जो बेल आइकन का बटन दबा दबा दें जिसमें ऑल लिखा होता है उस पर क्लिक करें, जिससे आपको जो भी समय समय पर मैं वीडियोस भेजता हूं उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, आप और आप उन्हें देख पाएंगे। तो प्रस्तुत है आपके सामने रोमांटिक उपन्यासकार राजवंश जी द्वारा लिखा हुआ बेहद रोमांटिक उपन्यास अभिशाप का पहला भाग। कंधों पर फैले भीगे बाल, ओठों पर चंचल मुस्कुराहट और आंखों में किसी के प्यार की चमक लिए मनु बाथरूम से निकली तो एकाएक वहां खड़ी संध्या से टकरा गई और झेंप कर बोली, सॉरी, लेकिन तू यहाँ क्या कर रही थी? प्रतीक्षा कर रही थी तेरी, जानती है पूरे पैंतीस मिनट बाद बाहर निकली है। तो कौन सा आकाश टूट पड़ा? आकाश मुझ पर नहीं, उस बेचारे पर टूटा है। बेचारा? यह बेचारा कौन है? आहा, संध्या ने मनु के गाल पर हल्की सी चिकोटी भरी और बोली, पूछ तो यूं रही है मानो कुछ जानती ना हो। पूरा आधा घंटा बीत गया उसे यहाँ आए हुए। अच्छा, कोई पापा से मिलने आया है? पापा से नहीं, तुमसे। नाम तो मैं नहीं जानती, किंतु शक्ल सूरत बिल्कुल राजकुमार लगता है। होगा कोई? मनु ने अपने बालों को झटका देकर असावधानी से कहा, तू उसके पास बैठ, मैं आती हूँ। अरे वाह, मिलने आया है तुमसे और पास बैठूं मैं? तू जाती है कि नहीं? इतना कहकर मनु ने संध्या के कान की ओर हाथ बढ़ाया तो संध्या खिलखिलाते हुए ड्राइंग रूम की ओर चली गई। संध्या के चले जाने पर मनु ने कमरे में आकर जल्दी जल्दी स्वयं को तैयार किया और ड्राइंग रूम में पहुंची, किंतु अंदर पांव रखते ही एक भयानक विस्फोट के साथ पूरा पूरा अतीत उसके सामने बिखर गया। सामने निखिल बैठा था। निखिल, जिसे वह प्यार से निक्की कहती थी। निखिल उसे देखकर उठ गया और हाथ जोड़कर बोला, नमस्ते मनु जी।
मनु उसके अभिवादन का उत्तर न दे पाई, ओठ कांप कर रह गए। तभी वहां बैठी संध्या ने उठकर उससे कहा, अच्छा बाबा, मैं तो चली। बैठना संध्या। ना बाबा, बहुत देर हो गई, कल की पार्टी का प्रबंध भी तो करना है। इतना कहकर संध्या वहां से चली गई। मनु अब भी बाहर की ओर देख रही थी। कदाचित निखिल की ओर देखने एवं उससे कुछ कहने का साहस उसमें न था। तभी वह चौंकी। निखिल उससे कह रहा था, लगता है मेरा यहाँ आना तुम्हें अच्छा नहीं लगा। नहीं, मनु धीरे से बोली, ऐसी कोई बात नहीं। तो फिर ये मौन, ऐसी बेरुखी? सोच रही थी कुछ। वह क्या, अपने अतीत के विषय में, और शायद यह भी कि एक ही राह पर चलने वाले दो मुसाफिर फिर अलग अलग दिशाओं में क्यों चले जाते हैं, है ना? जो राह छूट गई थी उसके विषय में मैंने कभी नहीं सोचा। निखिल को यह सुनकर आघात सा लगा। मनु की ओर से उसे ऐसे उत्तर की आशा न थी। दीर्घ श्वास लेकर वह बोला, किंतु मैंने सोचा है, प्रत्येक सुबह प्रत्येक शाम मुझे उस राह की भी याद आई है और तुम्हारी भी। सोचकर यह भी नहीं लगा कि तुम बेवफा थी और यह भी नहीं लगा कि तुमने मुझे धोखा दिया था। तो और क्या लगा? मनु ने पूछा, और यह प्रश्न था जिसे उसकी आत्मा को कई बार झंझोड़ा था। निखिल बैठकर बोला, लगा था तकदीर ने धोखा दिया है। यदि ऐसा ना होता तो मुझे अपने बेटे की तरह चाहने वाले अंकल गोपीनाथ मेरी प्रार्थना को यूं अस्वीकार ना करते, कभी ना कहते कि तुम हमारी मनु के योग्य नहीं। जानती हो ऐसा क्यों हुआ? मनु खामोशी से चेहरा झुकाए रही। निखिल कहता रहा, मेरी निर्धनता के कारण मेरी गरीबी ने लूटा मुझे, मेरी गरीबी ने खून किया मेरे प्यार का। अन्यथा मेरी वह राह आज भी मेरी होती, मेरी मनु आज भी मेरी बाहों में होती। जो बीत चुका है उसे दोहराने से क्या लाभ? लाभ है, निखिल फिर बोल उठा। मुझे आत्मसंतोष मिला ये बताकर कि ना तो तुम बेवफा थी और ना ही मैं बेवफा था। बेवफा थी तो तकदीर, मेरी उम्मीदें। बस करो निक्की, बस करो, मनु ने बेचैनी से कहा। स्वर में अथाह पीड़ा थी, मानो पुराने जख्म फिर से हरे हो गए हों। निखिल ने उसकी यह पीड़ा छुपी न रही। बोला, सॉरी मनु, मैं तो तुमसे यह सब कहना ही ना चाहता था। पुराने जख्मों को कुरेदने से क्या लाभ? जिन राहों ने सदा सदा के लिए साथ छोड़ दिया उनकी ओर देखने से भी क्या लाभ? किंतु हृदय ना माना। ना चाहते हुए भी तुमसे बहुत कुछ कह बैठा, ना चाहते हुए भी तुमसे मिलने चला आया हूँ। बड़ा विचित्र होता है यह हृदय भी, बहुत दुख होता है प्यार करने वालों को, और सबसे बड़ी विचित्रता तो यह है कि उन दुखों को स्वयं भी झेलता है। काश विधाता ने मनुष्य को हृदय न दिया होता।
तो फिर मनु के ओठों से निकल गया, जीवन कैसे जिया जाता? पत्थर बनकर। दर्द भरी मुस्कुराहट के साथ निखिल बोला, पत्थरों की भांति, जिनके लिए ना तो पीड़ाओं का कोई अर्थ होता है और ना ही मुस्कुराहटों का, जिनके सीने में होता है कभी न टूटने वाला मौन और सब कुछ सहने की शक्ति। निक्की, मनु तड़प कर रह गई। निखिल की पीड़ा उनके अस्तित्व में तूफ़ान बनकर चीख उठी। निखिल ने वॉल क्लॉक में समय देखा और गहरी सांस लेकर बोला, चलता हूँ मनु, बहुत राहत मिली तुम्हें देखकर। वर्ष भर की तड़प एक ही पल में मिट गई। शुक्रिया तुम्हारे प्यार का। और हाँ, एक बात और, यह निक्की अब पहले जैसा नहीं रहा। आज मेरे पास सब कुछ है, बंगला, गाड़ी, नौकर चाकर और लाखों की दौलत। कोई कमी नहीं है मेरे जीवन में। कमी है तो सिर्फ तुम्हारी, तुम्हारे प्यार की। और और ये कमी भी वो जो कभी पूरी ना होगी। काश मेरे पास दौलत ना होती, तुम्हारा प्यार होता, सिर्फ तुम्हारा प्यार। कहते ही निखिल ने बेचैनी से ओठ काट लिए। इसके पश्चात वह एक पल भी नहीं रुका और सुस्त कदमों से बाहर चला गया। मनु उसे सम्मोहित सी देखती रही। निखिल का एक एक शब्द उसके मस्तिष्क में पटाखों की भांति शोर कर रहा था और एक अनजानी पीड़ा थी जो उसे बार बार व्याकुल कर रही थी। एकाएक किसी गाड़ी के इंजन की आवाज़ सुनकर वह चौंकी। खिड़की के समीप पहुंचकर देखा, निखिल की गाड़ी गेट से निकल रही थी। कुछ क्षणों उपरांत गाड़ी उसकी नज़रों से ओझल हो गई, किंतु वह वहीं खड़ी रही। तभी किसी की खिलखिलाहट भरी हँसी ने उसकी विचार मुद्रा तोड़ दी। चेहरा घुमाकर देखा, वह संध्या थी जो पीछे खड़ी उससे पूछ रही थी, क्यों, हो गया ना मिलन? तू कहाँ थी? मनु ने पूछा। बराबर वाले कमरे में। तूने मुझसे अपने मेहमान के विषय में कुछ भी नहीं बताया था ना, इसलिए रुक गई। मनु बैठकर बोली, तो यूँ कहना कि जासूसी कर रही थी। ना बाबा, मेरी इतनी हिम्मत कहाँ कि तेरी जासूसी कर सकूँ। यह निखिल था। निखिल कौन? कॉलेज में साथ पढ़ा था। बस, संध्या ने मुस्कुराकर पूछा और मनु ने समीप बैठ गई। हम दोनों अच्छे दोस्त थे। और फिर हुआ यह कि तुम्हारी दोस्ती एक दिन प्यार में बदल गई। हाँ, तुम दोनों घर वालों की नज़रों से छुपकर किसी पार्क अथवा पिकनिक स्पॉट पर मिलने लगे। हम लोग महारानी गार्डन में मिलते थे। अच्छी जगह है, बहुत मज़ा आता होगा। लेकिन तुम दोनों के बीच प्रोफेसर आनंद कैसे आ गए? मैंने निक्की से मिलना छोड़ दिया था। निक्की अर्थात निखिल? हाँ, मनु ने गंभीरता से उत्तर दिया और मूर्तिमान सी खिड़की से बाहर देखने लगी। संध्या ने अगला प्रश्न किया, निक्की से मिलना क्यों छोड़ा? निक्की पापा को पसंद ना था। वह क्यों? धरती आकाश जैसा अंतर था उसकी और हमारी हैसियत में। यूँ कहो कि उसके और मेरे बीच चांदी की दीवार थी। मेरे अंदर इतना साहस ना था कि पापा से विद्रोह करके उस दीवार को तोड़ पाती। अतः पापा के कहने पर मुझे उससे संबंध तोड़ना पड़ा।
इसका मतलब है, संध्या उठकर बोली, तूने अपने प्यार को एक नाटक और निक्की के हृदय को एक खिलौना समझा। जब तक चाहा अपना मनोरंजन किया और जब उससे दिल भर गया तो उसे तोड़कर फेंक दिया। क्यों? मनु तड़प कर रह गई। उठकर उसने संध्या के कंधे पर हाथ रखा और बोली, मुझे गलत ना समझ संध्या, मैंने उससे वास्तव में प्रेम किया था, बहुत चाहा था उसे, किंतु तू जानती है ना कि जीवन में प्यार ही सब कुछ नहीं होता। सिर्फ प्यार की बातें और इधर उधर घूमना, वादे करने, कस्में खाने, इन सबसे तो जीवन की गाड़ी नहीं चलती। जीने के लिए दौलत भी तो बहुत ज़रूरी है। दौलत ना हो तो प्यार के वादे भी झूठे लगते हैं। प्यार थोथा एवं कल्पना जान पड़ता है। पापा ने मुझे यही शिक्षा दी थी। मैंने उनकी शिक्षा पर भी ध्यान दिया और अपना भविष्य भी देखा। इसके पश्चात यही निर्णय लिया कि मुझे अपने प्यार को भूल जाना चाहिए। और तू भूल गई? नहीं, निश्वास लेकर मनु बोली, नहीं भूल पाई उसे, लाख प्रयास करके भी नहीं। निक्की मुझे हर पल याद आता रहा। कई बार वह सपनों में आता और मुझसे एक ही प्रश्न पूछता पूछता कि क्या मेरा प्यार प्यार ना था? क्या मेरा हृदय हृदय ना था? आखिर आखिर क्यों ठुकराया तुमने मेरे प्यार को? क्यों टुकड़े टुकड़े कर दिया मेरा दिल? उसने मुझे कई बार बेवफा कहा और मैं रो पड़ी। उसने मुझे चीख चीख कर धोखेबाज कहा और मैं कुछ भी ना कह सकी। यह सब बातें कहते कहते मनु का कंठ भर आया। खैर, संध्या बोली, मैं यह तो नहीं चाहूँगी कि तूने अच्छा किया या बुरा, किंतु एक सलाह अवश्य दूंगी। मुझे तुझे उसे भूल जाना चाहिए। एक सप्ताह बाद तेरा विवाह है। यदि तूने विवाह के पश्चात भी निक्की को याद रखा तो तू कभी आनंद से न जुड़ पाएगी। और वैसे भी अपने सपनों को तूने स्वयं जलाया है, अब उनकी राख को कुरेदने से क्या लाभ? व्यर्थ ही हाथ जलाएगी पगली, बहुत पीड़ा होगी उस गर्म राख को कुरेदने से। अच्छा, मैं चलती हूँ। इतना कहकर संध्या ने मनु का कंधा थपथपाया और चली गई। मनु उसके जाते ही खिड़की के समीप आ गई। उसकी आंखों में अब आंसुओं की मोटी मोटी बूंदें झिलमिला रही थीं। निखिल की उंगलियों में सिगरेट सुलग रही थी। अपने कार्यालय में रिवॉल्विंग चेयर की पुश्त से सटा वह सामने की दीवार पर लगी एक पेंटिंग को देख रहा था। एकाएक द्वार खुला और अधेड़ आयु के एक व्यक्ति ने कमरे में प्रवेश किया। निखिल के ओठों पर गर्वपूर्ण मुस्कुराहट फैल गई। उसने सिगरेट एस्ट्रे में कुचल दी और चौंकने का अभिनय करते हुए उठकर बोला, नमस्ते अंकल, आइए आइए ना। ये गोपीनाथ थे जो द्वार के निकट खड़े निखिल को यूं देख रहे थे मानो संसार के किसी बड़े आश्चर्य को देख रहे हों। निखिल उन्हें यूं विचारमग्न देखकर फिर बोला, अंकल, लगता है आप मुझे भूल गए हैं। मैं निक्की हूँ, निक्की यानी निखिल, बैंक चपरासी श्रीमान राजा राम जी का बेटा। ओ, गोपीनाथ के ओठों से निकला, किंतु आंखों में फैले आश्चर्य के भाव कम न हुए। आप शायद यह देखकर हैरान हैं कि एक चपरासी का बेटा जो किसी समय कॉलेज की फीस भी नहीं दे पाता था, एकाएक शिल्पा फिल्म कंपनी का मालिक कैसे बन गया।
गोपीनाथ कुछ भी न कह सके। निखिल उनके समीप आया और फिर बोला, बात आश्चर्यजनक तो है अंकल, किंतु अनहोनी नहीं। अनहोनी इसलिए नहीं क्योंकि भाग्य बदलते देर नहीं लगती। सब कुछ विधाता के हाथ में होता है। विधाता चाहता है तो राजा को एक ही पल में रंक और रंग को राजा बना देता है। असल में मेरे एक चाचा जी थे, वेणी प्रसाद। उनका हमारे परिवार से खून का रिश्ता न था, किंतु जो रिश्ता था वह खून से भी बढ़कर था। इस शहर में वे वर्षों हमारे साथ रहे। उनका अपनों के नाम पर तो कोई था नहीं, अतः वे हमारे परिवार को ही अपना परिवार मानते थे। मुझसे विशेष मोह था उनका। बचपन में मैं उन्हीं के पास सोता था और उन्हीं के हाथ से खाना खाता था। फिर एक दिन पिताजी से उनका किसी बात पर झगड़ा हो गया और वे गुजरात चले गए। गुजरात में उनके मामा हीरों का व्यवसाय करते थे। समय का ऐसा चक्र चला कि मामा का देहांत हो गया और उनकी करोड़ों की संपत्ति उन्हें मिल गई। फिर एक दिन वेणी प्रसाद भी दुनिया से चले गए और मरने से पूर्व अपनी कुल चल अचल संपत्ति मेरे नाम लिख गए। यूँ समझिए कि विधाता ने मुझे छप्पड़ फार कर दिया और रंग से राजा बना दिया। लेकिन लेकिन आप खड़े क्यों हैं? बैठिए ना। गोपीनाथ बैठ गए। निखिल ने बैठकर चपरासी से कोल्ड ड्रिंक लाने के लिए कहा और इसके उपरांत गोपीनाथ के चेहरे पर नजरें जमाते हुए वह बोला, मैनेजर सक्सेना ने मुझसे आपसे विषय में बताया था। यह जानकारी खुशी हुई कि आप अब मेरा कोई वैसा इरादा नहीं है। क्या मतलब? मैंने ठेका लेने का विचार त्याग दिया है। ऐसा क्यों अंकल? क्या आप ये सोचते हैं कि इस ठेके से आपको कोई लाभ ना होगा? लाभ तो होगा, किंतु मैं बीती बातों को दिमाग से ना निकाल पाऊंगा। मुझे आज भी वो दिन याद है जब तुमने मेरे सामने मनु से शादी करने की बात रखी थी। गोपीनाथ मनु की बात कह गए। और आपने मेरी प्रार्थना को अस्वीकार कर दिया था, निखिल ने कहा। आपने साफ साफ लफ्जों में कह दिया कि तुम मनु के योग्य नहीं। इसके अतिरिक्त आपने मुझसे यह भी बता दिया था कि मेरी हैसियत क्या है। किंतु विश्वास कीजिए, इसमें आपका कोई दोष ना था। आपने तो मेरे सामने एक सच्चाई रखी थी। आपके स्थान पर कोई दूसरा व्यक्ति होता तो वह भी मेरी मांग को ठुकरा देता। वास्तव में यह दोष तो मेरा था। मुझे मनु के विषय में सोचना ही नहीं चाहिए था। मुझे यह देखना चाहिए था कि मेरी औकात क्या है, मेरी हैसियत क्या है। सच पूछिए तो आपसे मिलने के पश्चात मुझे अपनी बात पर बेहद पश्चाताप हुआ था। कई बार यह भी सोचा कि आपसे क्षमा मांग लूं, किंतु साहस न जुटा सका था। क्या क्या तुम सच कह रहे हो निखिल बेटे? कांपती आवाज में गोपीनाथ बोले, क्या तुम्हें मुझसे वास्तव में कोई शिकायत नहीं? विश्वास कीजिए अंकल, मुझे वास्तव में आपसे कोई शिकायत नहीं। और वैसे भी आप तो मेरे पिता के समान हैं, श्रद्धेय हैं, आपसे कैसी शिकायत? तभी चपरासी कोल्ड ड्रिंक ले आया।
निखिल बोला, लीजिए, कोल्ड ड्रिंक लीजिए अंकल। बोतल अपनी ओर सरकार कर गोपीनाथ बोले, मुझे अफसोस है कि मैंने तुम्हें समझने में भूल की। कभी कभी ऐसा भी हो जाता है। भूल जाइए सब और सिर्फ एक वचन दीजिए। वह क्या? आप इस कंपनी को अपनी समझेंगे और इसके लिए काम करेंगे। अवश्य निखिल, अवश्य। निखिल कोल्ड ड्रिंक के घूंट भरने लगा। कुछ क्षणोपरांत वह बोला, सुना है ठीक एक सप्ताह बाद मनु की शादी है? हाँ, गोपीनाथ धीरे से बोले, मानो कहते हुए भय लगा हो। फिर एक पल रुककर उन्होंने कहा, किंतु मुझे अफसोस है कि अंकल आज जो कुछ कहना चाहते हैं उसे मैं समझ रहा हूँ, किंतु आप इस संबंध में कुछ ना सोचें। मनु का विवाह हो रहा है, इस समाचार से मुझे दुख नहीं बल्कि प्रसन्नता हुई है। मैं तो केवल यह कहना चाह रहा था कि अभी तो आप शादी के कारण व्यस्त रहेंगे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं अपना काम कल से ही आरंभ कर दूंगा। यह तो और भी अच्छी बात है। इतना कहकर निखिल ने इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और अपने मैनेजर सक्सेना से कहा, सक्सेना जी, आप गोपीनाथ जी को आधे पेमेंट का चेक आज ही दे दें। लेकिन सर। मिस्टर सक्सेना, जो कहा है वही कीजिए, और हाँ, इस बात का भी ध्यान रखिए कि इन्हें भविष्य में भी कोई परेशानी ना हो। ओके सर, दूसरी ओर से सक्सेना की आवाज़ आई। निखिल ने रिसीवर रख दिया। बोतल हाथ में लिए गोपीनाथ उसे यूं देख रहे थे मानो उन्हें अनजाने में कोई फरिश्ता मिल गया हो। संध्या ने जो ही केक काटा, पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। मेहमानों ने उसे जन्मदिन की मुबारकबाद दी, किंतु उन मेहमानों में मनु न थी। वह तो एक भीड़ से अलग गैलरी में खड़ी मानो किसी की प्रतीक्षा कर रही थी। एकाएक किसी ने पीछे से उसके कंधे पर हाथ रखा। मनु चौंक गई। मुड़कर देखा, यह उसका मंगेतर प्रोफेसर आनंद था जो उससे कह रहा था, सॉरी मनु, आने में थोड़ी देर हो गई। कब आए? ठीक दस मिनट पहले। केक मेरे सामने ही काटा गया है। तुम्हें हॉल में ना पाकर यहाँ चला आया। आओ अब चलें। कहाँ? हॉल में। वहाँ सब लोग तुम्हारी प्रतीक्षा में हैं। संध्या तो तुम्हारे विषय में रेणु और तारिका से भी पूछ रही थी। मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं। क्यों? सर में भारीपन है, शोर शराबा बुरा लगता है। तो आओ बाहर चलते हैं, थोड़ी देर इधर उधर घूमेंगे तो ठीक हो जाएगा। संध्या क्या सोचेगी? लौटने पर मैं उससे कह दूंगा कि तुम्हारी तबीयत ठीक ना थी। मुझे यकीन है वह बुरा ना मानेगी। आओ, कहते हुए आनंद ने उसका हाथ थाम लिया। मनु इनकार ना कर सकी और आनंद के साथ चलकर बाहर आ गई, किंतु बाहर निकलते ही चौंकी। कोठी के सामने निखिल की गाड़ी खड़ी थी। गाड़ी के समीप खड़ा वह द्वार की ओर ही देख रहा था। नीला सूट, काले जूते और वैसी ही मैचिंग टाई में वह किसी राजकुमार से कम न लगता था। उसे देखकर मनु के बढ़ते कदम रुक गए। आनंद ने उसे यूं रुकते देखकर पूछा, क्या हुआ? आनंद। मनु ने कनखियों से निखिल को देखा और आनंद से बोली, हमारा यूं पार्टी से जाना ठीक नहीं।
किंतु तुम्हारी तबीयत, तुम ऐसा करो, संध्या से कह दो कि मनु की तबीयत एकाएक बिगड़ गई है और हम लोग निकट के किसी क्लिनिक तक जा रहे हैं। ठीक है, मैं कहकर आता हूँ। इतना कहकर आनंद कोठी में चला गया। मनु यही चाहती थी। आनंद के चले जाने पर वह निखिल के समीप आई और बोली, तुम यहाँ? देखने आया था तुम्हें। विश्वास था तुम पार्टी में जरूर आओगी। निखिल, निक्की ना कहोगी? यह अधिकार मैं खो चुकी हूँ, केवल अपनी ओर से। निखिल ने सिगरेट सुलगाई और बोला, मेरी ओर से नहीं, मुझ पर और मेरे जीवन पर तुम्हारा आज भी उतना ही अधिकार है जितना पहले था। नहीं नहीं निखिल नहीं, मनु बोली, अब अधिकार की बात ना कहो। तुम जानते हो मनुष्य लाख प्रयास करके भी बीते हुए समय को नहीं लौटा पाता। अच्छा होगा कि मुझे भूल जाओ। एक शर्त पर। वह क्या? वह यह कि तुम मुझे भूल जाओगी। मनु कोई उत्तर न दे सकी। निखिल उसके चेहरे पर फैले एक एक भाव को पढ़ने का प्रयास कर रहा था। मनु को यों मौन देखकर उसने पूछा, कर पाओगी ऐसा? यह संभव नहीं। तो फिर मुझसे भी मत कहो कि भूल जाओ। प्यार तो दोनों ने किया है, फिर उसकी सज़ा केवल मुझे ही क्यों? सोचती थी तुम्हारे लिए यह सरल होगा। नहीं मनु, यह सरल नहीं। यदि सरल होता तो तुम्हारी स्मृतियां मुझे फिर यहाँ आने पर विवश न करती। तुम्हारी स्मृतियों ने मुझे कितनी पीड़ा दी है, तुम यह ना जान पाओगी। यदि तुम्हें भूलना आसान होता तो मैंने तुम्हारी याद में इतने आंसू ना पिए होते। निक्की, निक्की, मुझे दुख है कि मत दुखी करो अपने आप को। मैंने पहले ही कहा ना कि तुम बेवफा ना थी, किंतु आज तो नहीं मनु, मैं तुम्हें आज भी बेवफा नहीं कहूँगा। यह जानकर भी नहीं कि तुम प्रोफेसर आनंद से विवाह कर रही हो। जानती हो क्यों? क्योंकि यह विवाह तुम्हारी नहीं, तुम्हारे पापा की इच्छा से हो रहा है। तुम्हारी आत्मा का इस संबंध से कोई लगाव नहीं, और जब आत्मा ही किसी रिश्ते को स्वीकार न कर रही हो तो इसमें बेवफाई कैसी? निखिल यह सब एक ही सांस में कह गया और फिर मनु को ध्यान से देखने लगा। मनु के चेहरे पर विचारों का तूफान फैला था। वह कुछ कहना ही चाहती थी कि एकाएक कोठी से निकलते आनंद को देखकर यूं चेहरा घुमा लिया मानो निखिल को जानती ही ना हो। फिर भी निखिल ने उससे कहा, कल साय ठीक छह बजे मैं रोशनी बाग में तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगा। इसके उपरांत वह गाड़ी में बैठा और फिर उसकी गाड़ी तेजी से आगे बढ़ गई। तभी आनंद आ गया। मिस शिल्पा, निखिल ने अपने गिलास से शराब का अंतिम घूंट भरा और निकट खड़ी लड़की से कहा, प्यार, वफा, वादे और कस्में, इन सब बातों पर हम यकीन नहीं करते। हमने प्यार को घृणा में बदलते देखा है, वफा को जफा में बदलते देखा है और कस्मों को कच्चे धागों की तरह टूटते देखा है। इसलिए भूल जाओ इन शब्दों को।
मत कहो कि तुम हमसे प्यार करती हो। शिल्पा का चेहरा उतर गया। निखिल की ओर से उसे ऐसे उत्तर की आशा न थी। फिर भी उसने कुछ ना कहा और निखिल के लिए दूसरा ग्लास तैयार करने लगी। वैसे निखिल फिर बोला, इसका अभिप्राय यह नहीं कि हम तुम्हें नापसंद कर रहे हैं। तुम सुंदर हो, तुम्हारे अंदर वह सब है जो किसी भी पुरुष को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि तुम एक प्रतिभाशाली लड़की हो। थैंक यू सर, आपने मेरे अंदर कुछ तो देखा। इतना कहकर शिल्पा ने गिलास निखिल की ओर बढ़ा दिया और एकाएक कुछ सोचकर बोली, वैसे एक बात पूछूं सर? वह क्या? आपने वास्तव में कभी किसी से प्यार नहीं किया? किया था, शायद मंजिल न मिली होगी। हाँ। बेवफा कौन था, वह अथवा आप? वह। आपकी प्रेमिका? हाँ, निखिल ने घृणा से कहा। उसे प्यार की नहीं दौलत की ज़रूरत थी। उसे प्रेमी के रूप में एक ऐसे साथी की ज़रूरत थी जो उसे हर रोज चांदी के सिक्कों में तोलता, जिसके पास आलीशान बंगला होता, नौकर होते, कार होती। मेरी प्रेमिका के लिए प्यार का कोई महत्व न था, उसके लिए महत्व था सिर्फ दौलत का, और इसलिए उसने मुझे ठुकरा दिया। तोड़ डाली सब कस्में, झुटला दिए वादे, खून कर दिया मेरे प्यार का। और शिल्पा उसके समीप बैठ गई और बोली, और यह सब इसलिए हुआ क्योंकि उस समय आपके पास दौलत ना थी? हाँ। गिलास के एक घूंट भरकर निखिल बोला, क्योंकि मैं निर्धन था, किंतु उसके इस व्यवहार ने, उसकी बेवफाई ने मुझे बहुत बड़ी शिक्षा दी। उसने मुझसे बताया कि प्यार के किस्से सिर्फ किताबों में अच्छे लगते हैं, अन्यथा हकीकत की दुनिया में कोई किसी से प्यार नहीं करता। धरती के इस छोर से लेकर उस छोर तक कहीं प्यार का महत्व नहीं, महत्व है तो सिर्फ दौलत का। शिल्पा मौन रही। नशे की अधिकता के कारण निखिल ने उसे अपनी ओर खींच लिया और बोला, और जानती हो, ठीक एक वर्ष पश्चात तब मैं उससे एक अमीर व्यक्ति के रूप में मिला तो क्या हुआ? उसकी आंखें भर आईं मुझे देखकर। उसे पश्चाताप हुआ बीते समय पर। प्यार उमड़ आया उसके हृदय में मेरे लिए। कहकर निखिल हंस पड़ा। शिल्पा ने गिलास उसके ओठों से लगाकर कहा, लीजिए, इसे खाली कीजिए और सब कुछ भूल जाइए। निखिल ने गिलास खाली कर दिया। तभी इंटरकॉम बजा। शिल्पा ने रिसीवर उठाकर निखिल को दिया तो वह बोला, यस सर, मिस्टर पंकज आए हैं। ठीक है, भेज दो। कहकर निखिल ने रिसीवर रखा और शिल्पा से बोला, शिल्पा, यह सब उठाओ और अपने केबिन में बैठो। किंतु सर, एक ज़रूरी मीटिंग है। ठीक है सर। फिर शिल्पा चली गई और निखिल एक सिगरेट सुलगाकर उसके हल्के हल्के कश खींचने लगा। ठीक उसी समय द्वार खोलकर किसी ने शिष्टता से कहा, श्रीमान, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? Yes, come in. आगंतुक ने अंदर प्रवेश किया। आयु चालीस वर्ष के आसपास, खिचड़ी बाल और आंखों में संसार भर की निराशा। निखिल के सम्मुख आते हुए बोला, पंकज, पंकज शर्मा, बैठिए। पंकज शर्मा बैठ गया। निखिल ने उससे पूछा, क्या करते हैं?
सर, मैं राइटर हूँ। अखबार में आपकी कंपनी का विज्ञापन देखकर आया हूँ। क्या क्या लिखा है आज तक? बहुत कुछ लिखा है सर। सैकड़ों कहानियाँ, उपन्यास और यहाँ तक कि कविताएँ भी। क्या मिला इतना सब लिखकर? सिर्फ निराशा और ठोकरें। बहुत कोशिश की सर, बहुत लोगों से मिला, किंतु उन्होंने मुझे छापना तो दूर, मुझसे बात तक ना की। इसमें लोगों का नहीं, आपका दोष था। आप जमाने के साथ नहीं चले। आपने केवल वह लिखा जो आप चाहते थे। आपने वह नहीं लिखा जो लोग चाहते थे। यही बातें आपकी असफलता का कारण रहीं। आप राइटर होकर भी जिंदगी की यह सच्चाई नहीं समझे कि जो लोग जमाने के साथ नहीं चलते, ज़माना उन्हें ठोकर मार देता है। मैं मैं समझा नहीं सर। मिस्टर पंकज, आप कल आइए, मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा, किंतु यह सोचकर आइए कि आपको लिखना है। आपको वह नहीं लिखना है जो आप चाहते हैं, बल्कि आपको वह लिखना है जो मैं चाहता हूँ। मैं आपको आकाश की ऊंचाइयों तक पहुंचाने का वादा तो नहीं करता, किंतु इतना अवश्य विश्वास दिलाता हूँ कि आप भूखे पेट ना सोएंगे। और हाँ, एक बात और, यदि आप स्वयं को आदर्शवादी मानते हैं तो अपने आदर्शों को घर छोड़कर आइए, क्योंकि मुझे सिर्फ आपकी कलम की ज़रूरत रहेगी, आपके आदर्शों की नहीं। ठीक है सर, पंकज शर्मा ने कहा और उठ गया। आप आएंगे ना कल? निखिल ने पूछा। यस सर, मैं ज़रूर आऊँगा। इतना कहकर पंकज शर्मा चला गया और निखिल सोफे की पुश्त से सट गया। दोपहर का समय था। मनु खिड़की के सामने खड़ी आकाश में तैरते बादलों को देख रही थी। मन स्थिर न था। कभी वह निखिल के विषय में सोचती और कभी आनंद के विषय में। उसे यूं लगता मानो वह किसी नदी में खड़ी हो और आनंद तथा निखिल के रूप में ये दोनों किनारे उसे अपनी अपनी ओर आने का आमंत्रण दे रहे हों। सच तो यह है कि एकाएक निखिल के आ जाने से वह एक ऐसे तूफान में फंस गई थी। उसे भय था कि कहीं यह तूफान उसे खींचकर निखिल की ओर न ले जाए और वह आनंद को उसी प्रकार न भूल जाए जिस प्रकार निखिल को भूल गई थी। तभी पीछे से किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई पड़ी और मनु की विचारधारा टूट गई। मुड़कर देखा समीप ही आनंद बैठा था। आनंद को देखकर वह हौले से मुस्कुराई और बोली, तुम कब आए? ठीक दस मिनट पहले। आश्चर्य है कि आश्चर्य कैसा? तुम्हारा ध्यान तो आकाश में तैरते बादलों की ओर था। मनुष्य वही तो देख पाता है जिस ओर उसका ध्यान होता है। यही कारण है कि तुम्हें मेरे आने का पता न चला। सॉरी। मनु कुर्सी खींचकर आनंद के समीप बैठ गई और बोली, लेकिन इस मौसम में आकाश में बादलों का घूमना मुझे अच्छा लग रहा था। जानते हो, चिलचिलाती धूप में जब सूरज आग उगल रहा हो और अचानक कोई बदली आ जाए तो मन को कितनी शांति मिलती है। सिर्फ शांति ही नहीं, शीतलता भी। खैर, तबीयत कैसी है? ठीक तो हूँ। क्या वास्तव में ठीक हो? मनु को ध्यान से देखते हुए आनंद ने पूछा। क्यों, तुम्हें क्या लगता है? लगता है जैसे तुम्हारे सर में रात भर दर्द हो रहा है। नहीं तो? तो फिर आंखों में नींद का नशा, बोझिल पलकें।
ठीक से सो नहीं पाई। सरदर्द के कारण नहीं कोई और वजह थी। वह क्या? पापा के कारण। सोचती थी मेरे विवाह के पश्चात उनका क्या होगा। समाधान मैंने सोच लिया है। आनंद उठा और बिस्तर पर बैठते हुए बोला, हम दोनों यहीं रहेंगे। मनु आनंद के पास बैठ गई और बोली, सच कह रहे हो तुम? बिल्कुल सच। मनु को अपनी गोद में खींचकर आनंद ने कहा, मैंने इस संबंध में भैया से भी कह दिया है। खैर चलो, अब सो जाओ। सो जाऊँ इस समय? क्यों, समय क्या बुरा है? ना बाबा, मुझे नींद ना आएगी। क्या? मनु के कपोलों को अपनी हथेलियों में भरकर उसकी आंखों में झांकते हुए आनंद ने पूछा, मेरी बाहों में भी नहीं? यह बात की बात है। बात की क्यों? अभी हमारा विवाह नहीं हुआ। तो फिर ऐसा करते हैं, पहले विवाह कर लेते हैं। इतना कहकर आनंद नीचे झुका, किंतु इससे पूर्व वह मनु के ओठों का चुम्बन ले पाता, एकाएक फोन की घंटी बजी। मनु ने शीघ्रता से उठकर रिसीवर उठाया। बोली, हेलो। मनु, मैं निक्की बोल रहा हूँ। आवाज़ सुनकर मनु के ओठों पर मध्यम सी मुस्कुराहट उभरी, किंतु दूसरे ही क्षण आनंद की उपस्थिति के कारण उसकी यह मुस्कुराहट लुप्त हो गई और वह कांपती आवाज़ में बोली, आप आप कहाँ से बोल रहे हैं? देवी जी, फिलहाल तो हम अपने ऑफिस से बोल रहे हैं, किंतु ठीक छः बजे हम रोशनी बाग में होंगे। आपको याद है ना, हम वहाँ आपकी प्रतीक्षा करेंगे। ठीक है, कह दूंगी, मनु ने कहा और रिसीवर रखकर आनंद से बोली, मैं तुम्हारे लिए ठंडा लेकर आती हूँ। किसका फ़ोन था? आनंद ने पूछा। था कोई, मनु शरारत से बोली। कोई कोई कौन? कोई चाहने वाला? अच्छा। मनु के कंधे आनंद ने उठकर थाम लिए। बोला, तो अब तुम्हारे चाहने वाले भी पैदा हो गए। इसमें बुरा भी क्या है? मैं सुंदर हूँ, युवा हूँ, इसलिए मुझे चाहने वाले भी पैदा हो सकते हैं। जरा सामने तो लाओ उसे। क्या करोगे? गर्दन ना तोड़ दूंगा। क्यों, क्या बिगाड़ा है उसने तुम्हारा? उसने मेरी मनु को चाहा है और मेरे अतिरिक्त कोई दूसरा तुम्हें चाहे, इसे मैं कभी पसंद नहीं कर सकता। अच्छा बाबा, अब यह सब छोड़ो और मुझे जाने दो। मैं तुम्हारे लिए ठंडा लेकर आती हूँ। किंतु मुझे ठंडे की नहीं, गर्म की ज़रूरत है। चाय अथवा कॉफ़ी? हम्म, यह सब नहीं। और मनु ने पूछा। आनंद ने उसके तत्काल बाहों में भरा और उसके ओठों का चुम्बन ले लिया। जंगली, कहते हुए मनी ने स्वयं को छुड़ाया और तेजी से बाहर चली गई। आनंद हंस पड़ा। सांझ होने में अभी देर थी। पश्चिम की दिशा में उठने वाली एक बदली के कारण मौसम सुहाना हो गया था। रोशनी बाग में चहल पहल थी। अनेक जोड़े फूलों की क्यारियों के आसपास घूम रहे थे, किंतु निखिल की इन जोड़ों में कोई दिलचस्पी न थी। उसकी उंगलियों में सिगरेट सुलग रही थी और वह एक क्यारी के समीप खड़ा बेचैनी से मुख्य द्वार की ओर देख रहा था। एकाएक उसके ओठों पर मुस्कुराहट उभर आई। मनु टैक्सी से उतरकर उसी की ओर बढ़ रही थी। आसमानी साड़ी में वह किसी अप्सरा की भांति लगती थी। जो ही वह निकट आई, निखिल ने सिगरेट बूट से मसल दी और उससे कहा, मुझे विश्वास था तुम जरूर आओगी।
ना आती तो नाराज होते? नहीं, मैं सिर्फ यह सोचता कि तुम्हें आनंद के कारण समय ना मिला होगा। वैसे क्या करते हैं तुम्हारे आनंद साहब? दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर हैं। खूब, फिर तो वेतन भी अच्छा होगा। क्या पता? पता होना चाहिए था। कहकर निखिल घास के मैदान की ओर बढ़ने लगा। मनु साथ थी, वह उससे बोला, बात यह है कि पैसा मानवीय जीवन की सबसे बड़ी आवश्यकता है। पैसा ना होने पर मनुष्यों को पशुओं से भी बुरा जीवन जीना पड़ता है। मनु ने उसे कुछ ना कहा। उसे यूं मौन देखकर निखिल ने फिर कहा, तुम शायद बुरा मान गई। क्यों? मैंने तुम्हारे आनंद के विषय में जो पूछ लिया। मुझे आनंद के विषय में विशेष जानकारी नहीं। फिर यह विवाह पापा की इच्छा से हो रहा है। तुम्हारी सहमति? भारतीय परिवारों में लड़कियों की सहमति असहमति को अधिक महत्व नहीं दिया जाता। विवाह के संबंध में मेरी सहमति पूछी जाती तो मेरी जीवान पर तुम्हारे अतिरिक्त किसी दूसरे का नाम न आता। निखिल मुस्कुरा दिया। कुछ क्षणों उपरांत वह बोला, जाने दो, जो कुछ हो चुका है उसे स्वप्न की भांति भूल जाओ। और वैसे भी मनुष्य जो कुछ सोचता है वह हमेशा पूरा नहीं होता। आओ उधर बैठते हैं। मनु ने कुछ न कहा। दोनों आगे बढ़े और फूलों की क्यारियों के बीच हरी हरी घास पर बैठ गए। निखिल एक सिगरेट सुलगाकर उसके कश खींचने लगा। मौन को तोड़ते हुए मनु उससे बोली, एक बात पूछूं? वह क्या? तुम्हारे जीवन में एकाएक यह परिवर्तन कैसे आया? गरीबी के पश्चात अमीरी? हाँ, विधाता की कृपा से। निखिल बोला, गुजरात में मेरे एक चाचा जी थे, बहुत प्यार करते थे मुझे। अपनों के नाम पर दूसरा कोई नहीं था उनका। अतः उन्होंने मृत्यु से पूर्व अपनी कुल संपत्ति जो करोड़ों में थी मेरे नाम लिख दी और मैं करोड़पति बन गया। सुना है आजकल तुम कोई फिल्म बना रहे हो? यह किसने कहा तुमसे? पापा ने। हाँ, मैंने शिल्पा फिल्म कंपनी के नाम से फिल्म निर्माण का कार्य शुरू कर दिया है। स्टूडियो का ठेका भी तुम्हारे पापा को ही दिया गया है। स्टूडियो बनते ही काम शुरू हो जाएगा। आना किसी दिन। कहाँ? स्टूडियो में। किसी दिन पापा के साथ आऊँगी। हूँ हूँ, आनंद के साथ। आनंद के साथ क्यों? इसलिए क्योंकि ठीक तीन दिन पश्चात तुम्हारा विवाह है। ओ, मनु के ओठों से निकला और चेहरा घुमाकर एक फूल पर मंडराते भंवरे को देखने लगी। मैं तो शायद ना आ सकूं। निखिल फिर बोला, कहाँ? तुम्हारे विवाह में। मैं जानती हूँ तुम्हारे लिए उस दृश्य को देखना बहुत कठिन होगा, किंतु प्यार के लिए प्यार की पीड़ा को सहन करना भी आवश्यक होता है। मैं उस पीड़ा को सहन ना कर पाऊंगा, इसलिए मैंने उस दिन हांगकांग जाने का प्रोग्राम बना लिया है। वहाँ मुझे अपनी कंपनी से संबंधित एक काम तो है ही, साथ ही मैं उस पीड़ा को भी भूल जाऊंगा। अतः सोचता हूँ तुम्हारे विवाह का उपहार तुम्हें आज ही दे दूँ। मनु ने उत्सुकता से निखिल की ओर देखा। निखिल ने अपनी जेब से शीशे की एक खूबसूरत डिबिया निकाली। डिबिया में हीरे की अंगूठी जगमगा रही थी। डिबिया मनु की ओर बढ़ाकर वह बोला, किसी वक्त एक ख्वाब सजाया था। सोचा था सुहागरात वाले दिन तुम्हें अपने हाथों से एक अंगूठी पहनाऊंगा। किंतु वक्त की ऐसी आंधी चली कि सब कुछ बिखर गया। ना ख्वाब रहा, ना अंगूठी रही। आज भी ये अंगूठी तो है, किंतु ख्वाब नहीं। ख्वाब टूट चुका है। इसे सुहागरात वाले दिन पहनना और हो सके तो मुझे एक पल के लिए याद कर लेना। मनु यह सब सुनकर मछली की भांति तड़प उठी और निखिल का हाथ थामकर रूधे कंधे स्वर में बोली, निक्की, क्या तुम मुझे कभी माफ़ नहीं करोगे? मैंने तुम्हारे अपराध को कभी अपराध नहीं माना मनु, उसे सिर्फ हादसे का नाम दिया है। अतः यह मत कहो कि तो फिर क्यों कहते हो तुम यह सब? क्यों बार बार उस तस्वीर को मेरे सामने रखते हो जो मेरी आत्मा को तड़पाती है? क्यों नहीं समझते तुम मेरी व्यवस्था को? क्यों नहीं सोचते कि मनु आज भी मेरी है? मेरी? हाँ निक्की, मैं आज भी तुम्हारी हूँ। शरीर से ना सही, किंतु मन और आत्मा से मैं युगों युगों तक तुम्हारी हूँ। और यदि तुम्हें इस पर भी विश्वास नहीं होता तो चलो कहीं दूर ले चलो मुझे, किसी ऐसी दुनिया में जहाँ हम दोनों के सिवाय कोई और ना हो। ठीक तीन दिन पश्चात मेरा विवाह है। ठीक तीन दिन पश्चात मैं विवाह का सुर्ख जोड़ा पहनकर आनंद की डोली में बैठ जाऊंगी। किंतु यदि तुमने मुझसे उस वक्त भी साथ चलने के लिए कहा तो मैं चलूंगी निक्की, मैं सब कुछ छोड़कर तुम्हारे साथ चलूंगी। यह सब कहते कहते मनु ने निखिल के कंधे पर सर रख दिया और सिसक उठी। उसे यूं सिसकते देखकर निखिल के ओठों पर फैलने वाली मुस्कुराहट और भी गहरी हो गई। पल भर के मौन के पश्चात गंभीर स्वर में वह बोला, नहीं मनु, मेरा प्यार खुदगर्ज नहीं। मैं अपनी खुशी के लिए आनंद की खुशियों में आग ना लगाऊंगा। मैंने प्यार में हंसना सीखा है तो रोना भी सीखा है। मेरे अंदर इतना साहस है कि आंसुओं को पी सकूं। तुम शौक से विवाह का जोड़ा पहनो, तुम पूरे उत्साह एवं उल्लास से आनंद की डोली में बैठो। मैं तुमसे कभी ना कहूँगा कि इन रस्मों को तोड़कर मेरे साथ चलो। कभी नहीं कहूँगा कि मेरा प्यार मुझे लौटा दो। मनु, मैं तुम्हें तुम्हारी खुशियाँ मुबारक हों और मुझे मेरे गम। निक्की, निक्की, आंसू पोंछ लो मनु, मत रो। मुझे भय है कि कहीं तुम्हारे ये आंसू मुझसे मेरा जीवन न छीन लें। मनु ने सिसकियां पीकर आंसू पोंछ लिए। मनु ने डिबिया ले ली। बोली, मेरे लिए तो तुम्हारा प्यार ही काफ़ी था निक्की। तुम्हें इतना कीमती उपहार खरीदने की क्या ज़रूरत थी? पसंद नहीं है शायद। यह तो डायमंड रिंग है। यदि तुमने मुझे उपहार में एक फूल भी दिया होता तो भी मुझे पसंद आता। आओ अब चलें। मनु उठ गई। डिबिया उसने पर्स में डाल ली थी। एक एक निखिल को कुछ याद आया और वह बोला, एक प्रार्थना है मनु। बोलो, वचन दो के अस्वीकार ना करोगी। वचन देती हूँ। मनु, मैं चाहता हूँ कि हम दोनों भविष्य में भी मिलते रहें। ऐसा ही होगा निक्की। आनंद ने रोका तो मैं तुम्हारे लिए समाज की मर्यादाएं भी तोड़ दूंगी। थैंक यू मनु, यह कहकर तुमने मेरे दिल से बहुत बड़ा बोझ उतार दिया। आओ, कहकर निखिल ने उसका हाथ थाम लिया। दोनों रोशनी बाग से बाहर आ गए।
पश्चिम की दिशा से उठने वाली काली घटा अब तेज़ी से आकाश पर फैलती जा रही थी। समय मानो पंख लगाकर उड़ा और फिर आया मनु के विवाह का दिन। यूँ गोपीनाथ जी की आर्थिक स्थिति ठीक न थी। पिछले एक वर्ष में उन्हें इतना घाटा हुआ था कि वह लाखों के कर्जदार हो गए थे। इसके बावजूद भी वे बेटी के विवाह में दिल खोलकर खर्च कर रहे थे। कोठी को दुल्हन की तरह सजाया गया था। कोठी के ठीक सामने एक पार्क में शामियाने लगे थे। मेहमानों के बैठने एवं बारात के खानपान की व्यवस्था उसी पार्क में की गई थी। गोपीनाथ इस समय पार्क के मुख्य द्वार पर खड़े थे और मेहमानों का स्वागत कर रहे थे। कोठी के अंदर मनु की सखी सहेलियाँ उसे सजाने संवारने में व्यस्त थीं, किंतु मनु के चेहरे को देखकर यूँ लगता था मानो आज का यह दिन उसके जीवन में कोई विशेष खुशी लेकर न आया था। उसके मन मस्तिष्क में इस समय भी एक तूफ़ान चक्कर काट रहा था और परस्पर विरोधी विचार जो आनंद एवं निखिल से संबंधित थे, रह रहकर एक दूसरे से टकरा रहे थे। निखिल के मिलने से पहले ऐसा न था। उस समय उसके हृदय पर केवल आनंद का अधिकार था और आनंद को यह अधिकार उसने स्वयं दिया था। एक छोटी सी मुलाकात ही उसे आनंद के करीब ले आई थी और फिर वही मुलाकात प्रेम में परिवर्तित हो गई थी। यह तो उसे बाद में पता चला कि उसके पिता भी आनंद को जानते थे। फिर ऐसा भी हुआ जब एक दिन पिता ने बेटी की भावनाओं को समझा और आनंद से उसका रिश्ता पक्का कर दिया। आनंद के मिलते ही वह निखिल को भूल गई। शायद उसे निखिल को चाहा भी ना था। चाहा होता तो भूलना इतना सरल ना था। वही निखिल आज फिर उसके सामने था, एक साधारण युवक के नहीं, एक दौलतमंद युवक के रूप में। निखिल से मिलकर वह आंदोलित हुई थी। उसके मन मस्तिष्क में एक भयानक हलचल हुई थी और यह वही क्षण थे जब उसने पहली बार अपने आप से यह प्रश्न किए थे। क्या वह निखिल को चाहती है? क्या उसने निखिल से वास्तव में प्यार किया था? कहीं ऐसा तो नहीं था उसका निखिल के प्रति यह आकर्षण केवल उसकी दौलत के कारण हो, तो क्या वह निखिल की दौलत को प्यार करती है? यह प्रश्न उसके मस्तिष्क में इस वक्त भी तूफ़ान की भांति शोर कर रहे थे और वह समझ ना पा रही थी कि आखिर सच क्या था। वह जान ना पाई थी कि उसने निखिल को पहले भी चाहा था अथवा सिर्फ़ आज चाहा था। सहसा मनु की विचार श्रृंखला टूट गई। संध्या उसे झंझोड़ते हुए पूछ रही थी, कहाँ खो गई तू? मनु ने आँखें खोलकर कहा और चौंक कर देखा कमरे में संध्या के अतिरिक्त अन्य कोई ना था। संध्या ने उससे फिर पूछा, क्या सोच रही थी? कुछ भी नहीं। तो फिर यह मौन विचार मग्नता? नींद आ गई थी। एक गिलास पानी तो दे। प्यास लगी है? हाँ। दिल की प्यास है, पानी से कैसे बुझेगी? इसके लिए तुझे आने वाली रात की प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। संध्या ने शरारत से कहा और हंस पड़ी।
मनु बोली, बहुत निर्लज हो गई है। इसमें निर्लज्जता कैसी? सुहागरात वाले दिन यही होता है। होठ अंगारों की भांति दहकते हैं, हृदय मानो लावा उगलता है, पूरे जिस्म में इतनी प्यास भड़कती है कि पूछो मत। मेरे साथ यह सब ना होगा। क्यों? तेरी प्यास क्या पहले बुझ चुकी है? मनु ने कुछ क्षणों तक तो संध्या के शब्दों का अर्थ ही ना जाना। फिर जो ही बात समझ में आई, उसने झट से संध्या की चोटी पकड़ ली और उसे अपनी ओर खींचती हुई गुस्से से बोली, बहुत बोलने लगी है तू। माफ कर बाबा, अब ना बोलूंगी। प्रॉमिस, वचन देती हूँ। मनु ने उसकी वेणी छोड़ दी। तभी सड़क पर बैंड की आवाज़ सुनाई दी। संध्या ने कहा, ले आ गए तेरे वो। मेरे वो? वो कौन? प्रोफेसर साहब। तो मैं क्या करूं? मनु ने असावधानी से पूछा। वरमाला उठा और गेट पर चल। तू क्यों नहीं चली जाती? ना बाबा ना, संध्या बोली। तेरा यह दुबला पतला दर्शन शास्त्र का प्रोफेसर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। यह दार्शनिक लोग प्रेम एवं रोमांस के मामले में बिल्कुल अनाड़ी होते हैं। मैं प्रेम प्यार की बात करूंगी और यह साहब अपना दर्शन बखारेंगे। कभी तो जीवन मृत्यु के भेद पर लेक्चर देंगे और कभी प्रकृति के रहस्य समझाएंगे। मैं तो चार दिन भी ना निभा पाऊंगी। इसमें दिक्कत कैसी? आदमकद शरीर में अपनी छवि देखते हुए मनु ने कहा, जब तक निभे निभाना और उसके पश्चात तलाक ले लेना। भाई हम भी तो सुने तलाक किससे लिया जा रहा है। एकाएक रेणु एवं सीमा ने आकर कहा तो मनु जल्दी से दर्पण के सामने से हट गई। उसके शब्द रेणु एवं सीमा ने सुन लिए थे। संध्या ने उत्तर देते हुए कहा, अपनी रानी जी आनंद से तलाक ले रही हैं। कहती हैं यह प्रोफेसर तो सुहागरात वाले दिन भी अपना दर्शन ही बखारेगा, अतः मैं तो ना निभा पाऊंगी। क्यों रानी जी? रेणु ने सामने आकर मनु के गाल पर चिकोटी भरी और बोली, किसी और से नैना लड़ गए हैं क्या? अभी तो शादी भी नहीं हुई और अभी से तलाक। संध्या एवं सीमा इस पर खिलखिलाकर हंस पड़ी। मनु केवल मुस्कुराकर रह गई। मिस्टर पाशा, सब ओके है सर। वह राइटर कहाँ है? हॉल में। मैं उससे आज के सीन में थोड़ा परिवर्तन करा रहा हूँ। स्क्रिप्ट जैसी भी है उसे वैसी ही रहने दो। एक बात का ध्यान रखो, यह राइटर शूटिंग के दौरान वहीं रहना चाहिए। हम नहीं चाहते कि बाहर के किसी भी आदमी को हमारा प्लान का पता चले। मैं समझ गया सर, लंबे तगड़े और स्याह चेहरे वाले पाशा ने कहा। आज के पश्चात ऐसी भूल ना होगी। गुड, अब तुम शूटिंग करो और शिल्पा को हमारे पास भेज दो। सर, क्या आप शूटिंग ना देखेंगे? शायद आज नहीं, निखिल ने कहा और सोफे की पुश्त से सटकर वह सिगरेट के लंबे लंबे कश खींचने लगा।
पाशा चला गया। उसी समय शिल्पा ने कमरे में प्रवेश किया। वह इस वक्त ऊँची स्कर्ट एवं ब्लाउज में थी। ब्लाउज के अंदर कैद उसके सुदृढ़ अंग मौन निमंत्रण सा देते प्रतीत होते थे। शिल्पा ने अंदर आते ही निखिल के मूड को समझा और उसके समीप बैठकर बोली, सर, क्या यह सच है कि आज आपकी तबीयत कुछ ठीक नहीं? तबीयत तो ठीक है शिल्पा, किंतु मन में थोड़ी उथल पुथल है। और जानती हो ऐसा क्यों है? क्यों? शिल्पा ने पूछा और अपने पाँव मेज पर फैला दिए। उसे ऐसा करते ही स्कर्ट थोड़ी ऊपर उठ गई और शिल्पा की सुडौल जंघाएँ स्पष्ट नजर आने लगीं। किंतु निखिल ने इस ओर कोई ध्यान न दिया और बोला, आज हमारी प्रेमिका की शादी है। आप मनु की बात कर रहे हैं ना सर? हाँ, तो इसमें सोचना कैसा? आप तो जानते ही हैं कि नहीं शिल्पा, निखिल ने निश्वास ली और बोला, आज हमें ऐसा लग रहा है जैसे हम उसे आज भी चाहते हैं, जैसे हमारा हृदय आज भी उसी के लिए सुरक्षित है। और यह सब हमें आज ही लगा है शिल्पा, आज ही। छोड़िए सर, और काम की बातें कीजिए। आज भली प्रकार आप जानते हैं कि इस संसार में प्यार, वफा और वादों का कोई महत्व नहीं। हम लोग केवल अपने स्वार्थ के कारण मिलते हैं और स्वार्थ पूरा होते ही उससे यूँ दूर चले जाते हैं मानो कभी कोई रिश्ता ही ना रहा हो। तुम सोचती हो हमने उसे कभी नहीं चाहा? मैं सोचती हूँ आपने उसे चाहा है। न चाहा होता तो आप उससे एक वर्ष के बाद फिर न मिलते। आपके हृदय में तड़प थी उसके लिए। आप उससे इसलिए भी मिले क्योंकि आप उसके सामने अतीत की तस्वीर को रखना चाहते थे। आप चाहते थे वह आपको देखकर पश्चाताप करे और जी भरकर रोए। यही हुआ। वह रोती तो आपको शांति मिली, उसने पश्चाताप किया तो आपको खुशी हुई। अन्यथा यदि आपका मनु से कोई रिश्ता ना होता, यदि आपके हृदय में उसके लिए बिल्कुल भी चाहत ना होती, तो आप उससे क्यों मिलते सर? निखिल ने कुछ ना कहा और बेचैनी से ओट काटने लगा। शिल्पा ने झूठ ना कहा था, उसके हृदय में आज भी वही चाहत थी उसके लिए। यदि ऐसा ना होता तो उसके हृदय में आज इतनी पीड़ा क्यों उठती? क्यों उसे ऐसा लगता कि मनु किसी और की होने के साथ साथ उसकी तमाम खुशियाँ भी बटोर कर ले जा रही है? तभी शिल्पा उससे बोली, सर, मैं आपके लिए ग्लास तैयार करती हूँ। ठहरो शिल्पा, निखिल ने कहा और फिर फ़ोन को अपनी ओर सरकाकर वह गोपीनाथ का नंबर डायल करने लगा। संबंध मिलते ही वह बोला, मनु से बात कराइए। कुछ क्षणों उपरांत मनु की आवाज़ सुनाई पड़ी, हेलो, आप कौन हैं? निक्की, कैसी हो? बारात आ चुकी है, बहुत खुश हो ना? निक्की, जब सपने टूटते हैं तो खुशी नहीं होती, बहुत दुख होता है। किंतु यह दुख ऐसा होता है जो कभी जवान पर नहीं आता, जिसके लिए आँखों में आँसू भी नहीं बहते, सिर्फ महसूस किया जाता है। मनु, याद है तुमने मुझसे कुछ कहा था? तुमने मुझसे कहा था कि मैं तुम्हारे लिए संसार भर की रस्में तोड़कर चली आऊँगी। हाँ, मैंने कहा था निक्की, किंतु तुमने मुझे बुलाया ही नहीं। तुमने कहा तो होता, मैं तो तीन दिन पहले ही चली आती। आज भी आ सकती हो, कहकर तो देखो।
नहीं मनु, इस समय कुछ न कहूँगा। मैं नहीं चाहता कि आज की यह खुशी किसी मातम में बदल जाए, किंतु मैं तुमसे कहूँगा अवश्य। मैं मैं इस बार बाजी को नहीं हारना मान सकता। मनु, मैं तुमसे अलग रहकर चैन से न जी पाऊँगा। मैं आऊँगी निक्की, मैं ज़रूर आऊँगी। और कुछ, एक बात और, मेरा उपहार तो तुम्हें याद रहेगा, सिर्फ उपहार ही नहीं, उपहार देने वाला भी। Thank you Manu, अब तुम अपने प्रोफेसर का स्वागत करो, मैं रिसीवर रखता हूँ। कहते हुए निखिल ने गहरी सांस ली और रिसीवर रख दिया। चेहरा घुमाकर देखा, शिल्पा उसके सामने शराब का गिलास लिए खड़ी थी। निखिल ने सिगरेट एस्ट्रे में डालकर गिलास थाम लिया और शिल्पा से कहा, शिल्पा, मनुष्य का स्वभाव भी बड़ा विचित्र होता है। सच तो यह है कि हम अपने जीवन में हर पल एक नाटक खेलते हैं। हम हर पल धोखा देते हैं दुनिया को और यूँ जीते हैं कि लोग हमारे विषय में कुछ भी नहीं जान पाते, किंतु हम अपने आप को कभी नहीं छल पाते, अपने आप को कभी धोखा नहीं दे पाते। शिल्पा निखिल के इन शब्दों का अर्थ न समझ सकी और बोली, गिलास खाली कीजिए सर। निखिल ने गिलास ओठों से लगा लिया। उसी समय इंटरकॉम बजा। निखिल ने गिलास रखकर रिसीवर उठाया तो दूसरी ओर से पाशा की आवाज़ सुनाई पड़ी, एक प्रॉब्लम है सर। वह क्या? कामनी अपने आप को काफ़ी नर्वस महसूस कर रही है, बार बार रिटेक हो रहा है, अभी तक एक भी शॉट ओके नहीं हुआ। मिस्टर पाशा, कलाकारों को नर्वस अथवा एक्टिव रखना डायरेक्टर के हाथ में होता है। आप कामनी को समझाने की कोशिश करें, बार बार रिटेक होना अच्छी बात नहीं। सर, मैं सोच रहा था कि शूटिंग कल तक के लिए स्थगित कर दी जाए। मिस्टर पाशा, आप समझ नहीं रहे, यह फिल्में हमें चार दिन के अंदर अंदर तैयार करनी है। डिस्ट्रीब्यूटर का पैसा आ चुका है। कामनी यदि काम करने को तैयार नहीं है तो आप दूसरी एक्ट्रेस का प्रबंध कीजिए। ठीक है सर। निखिल ने रिसीवर रख दिया। रिसीवर रखकर उसने अपना ग्लास खाली किया और फिर शिल्पा को खींचकर अपनी गोद में डाल लिया। शिल्पा ने कोई विरोध न किया। खिड़की खुली थी। ताजी हवा के झोंके मनु के बालों से खिलवाड़ कर रहे थे। पूरब की दिशा से चांद निकल आया था। वातावरण पर दूधिया चांदनी छिटकी थी, किंतु मनु की दृष्टि अपनी उंगली में सजी हीरे की अंगूठी पर थी। निखिल यही तो चाहता था कि वह सुहागरात वाले दिन उसकी दी हुई अंगूठी को पहने। निखिल की इस अंगूठी को देखते देखते उसके मन मस्तिष्क में बेचैनी सी भर गई। उसे यूं लगा कि निखिल तो उसने वास्तव में चाहा था, पहले भी और आज भी। वह समझ न पा रही थी कि आज से एक वर्ष पहले उसे क्या हो गया था, क्यों इतनी घृणा उत्पन्न हो गई थी उसके हृदय में निखिल के लिए, क्यों इतनी निष्ठुर हो गई थी वह कि उसने निखिल से साफ साफ कह दिया था, निखिल, आज के पश्चात हम दोनों की राहें अलग अलग होंगी। न तुम मुझसे मिलने का प्रयास करोगे और ना ही मैं तुमसे मिलूंगी। हम भूल जाएंगे एक दूसरे को। हम यह भूल जाएंगे कि कभी एक ही राह पर चले थे। हम यह भूल जाएंगे कि हमने कभी एक दूसरे को चाहा था। पापा मेरा विवाह एक अन्य युवक से करना चाहते हैं और मेरी विवशता यह है कि मैं उनके निर्णय को बदल नहीं सकती।
आशा है तुम मुझे माफ़ कर दोगे और हमेशा के लिए भूल जाओगे। इसके उपरांत मानो सब कुछ बीत गया था। प्रेम का एक युग, एक प्रेम कहानी जो पूरी होने से पहले ही पूरी हो गई थी। किंतु मनु को लग रहा था कि वह कहानी फिर दोहराई जा रही थी। शायद शायद उस कहानी का अंत ही ना हुआ हो। अंत होता तो यह कहानी फिर क्यों शुरू होती? फिर क्यों आता निखिल उसके जीवन में? फिर क्यों इतनी तड़प उठती उसके हृदय में? फिर वह क्यों सोचती निखिल के विषय में? सोचते हुए मनु ने गहरी सांस ली और फिर एकाएक ही उसकी नज़रें आकाश की ओर उठ गईं। एक छोटी सी बदली बड़ी तेज़ी से चाँद की ओर बढ़ रही थी। तभी आहिस्ता से द्वार खिला। मनु चौंक गई। चेहरा घुमाकर देखा, यह आनंद था। आनंद ने अंदर आते ही द्वार बंद कर दिया और जूते उतारकर बिस्तर पर बैठ गया। इसके पश्चात वह मनु से बोला, यह दूरी, यह खामोशी इस रात ठीक नहीं। और क्या करूँ? मनु ने आनंद से पूछा। सच्चाई यह थी कि उसने यह प्रश्न अपने हृदय से किया था। आनंद ने उसे अपनी ओर खींच लिया। बोला, कुछ गुनगुनाओ, कुछ गाओ, किंतु तुम्हारे इन गुलाबी ओठों से फूटने वाला गीत ऐसा हो जिसके गुलाब की महक हो और फूलों का रस घुला हो। मैंने आज तक कुछ गाया होता तो यह जीवन संगीत में ना बन जाता। जीवन संगीत का ही दूसरा नाम है। इसमें सुर भी है और ताल भी है। दिक्कत तो यह है कि कुछ लोग इस संगीत को समझ नहीं पाते। जो नहीं समझते उन्हें यह जीवन जीवन नहीं बल्कि कांटों की राह लगता है। मेरी समझ में तुम्हारा यह दर्शन नहीं आया, किंतु अच्छा होता कभी यदि तुम दार्शनिक होने के स्थान पर एक कवि होते और कविता लिखते तुम पर। क्यों? आनंद ने मनु की आँखों में झांकते हुए कहा। तुम्हारे उन ओठों को गुलाब की पंखुड़ियाँ कहा जाता, तुम्हारी इन आँखों को झील की संज्ञा दी जाती और तुम्हारे इस गोरे गोरे मुखड़े को चाँद कहा जाता। ना बाबा ना, इतना झूठ मैं नहीं बोल सकता था। तुम भी जानती हो कि चाँद चाँद होता है, किसी के मुख को चाँद नहीं बनाया जा सकता। कवि और दार्शनिक में सबसे बड़ा अंतर यही होता है। कवि झूठ बोलता है, दार्शनिक झूठ नहीं बोल सकता। कवि उपमाएँ देता है, जबकि एक दार्शनिक प्रत्येक वस्तु को वह जैसी है उसी रूप में संसार के सामने रखता है। क्या सोचने लगी? मनु वही सोच रही थी कि जो उसकी सखी संध्या ने कहा था। उसने कहा था, तुम्हारा प्रोफेसर तो सुहागरात वाले दिन भी अपना दर्शन बखारेगा, और यही हो रहा था। बोलो ना, आनंद ने उससे फिर कहा। क्या बोलूं? कुछ भी। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम बोलते रहो और मैं आँखें बंद किए चुपचाप सुनती रहूँ? हूँ हूँ, भला ऐसा कैसे हो सकता है? आज हमारा प्रथम मिलन है। मिलन की यह रात हम दोनों की है, अतः मेरे ओंठ खुलें और तुम्हारे बंद रहें, यह तो प्रेम नहीं।
तो फिर प्रेम क्या है? मनु ने उसकी गोद से उठकर पूछा। आनंद बोला, दो आत्माओं का मिलन, दो हृदयों का मिलन और भावनाओं की ऐसी अभिव्यक्ति जिसे कोई तीसरा न जान सके। क्या आत्माओं के मिले बिना प्रेम संभव नहीं? नहीं, उसे प्रेम नहीं कहा जा सकता। ऐसा प्रेम केवल शारीरिक प्रेम हो सकता है, आनंद ने कहा। तभी उसकी नज़र मनु की उंगली में पहनी डायमंड रिंग पर पड़ी और वह चौंक कर बोला, यह रिंग तुम्हें किसने दी? क्यों? बहुत कीमती है ना, बीस पच्चीस हज़ार की तो होगी, इसलिए पूछ बैठा। मेरी एक सखी ने दी है। नाम? न पूछो तो ठीक है, वैसे अच्छी है ना? मनु ने अंगूठी वाली उंगली को आनंद के सामने नचाते हुए उससे पूछा। हाँ, बहुत सुंदर है, आनंद बोला। बहुत चाहती होगी तुम्हें। कौन? तुम्हारी वही सहेली? ना चाहती तो इतना सुंदर उपहार क्यों देती? उपहार तो मैं भी लाया था तुम्हारे लिए, जानती हो क्या हो सकता है? हाँ, दर्शन शास्त्र की कोई पुस्तक? एक दार्शनिक अपनी पत्नी को इसके अलावा और दे भी क्या सकता है? मनु ने कहा और हंस पड़ी। क्यों, दार्शनिक के हृदय में भावनाएं नहीं होती? होती हैं बाबा। अच्छा, अब इस बहस को छोड़ो और सो जाओ, मैं तो बुरी तरह से थक गई हूँ, कहकर मनु लेट गई। आनंद बोला, आज की रात नींद कहाँ आएगी? प्रयास करोगे तो आ जाएगी। उपहार न लोगी? दे दो, मना कौन करता है? आनंद ने लेटकर मनु को अपनी ओर खींच लिया और बोला, मनु कहते हैं कि आज की रात पति पत्नी को कोई ना कोई उपहार अवश्य देता है। तुम क्या दे रहे हो? यही सब सोचते सोचते दिन बीत गया, किंतु समझ ना पाया कि क्या दूं। सोचता हूं आज की रात तुम्हें एक वचन दे दूं। वचन? मनु ने कहा और अनायास ही हंस पड़ी। एक दार्शनिक के पास उसे देने के लिए और हो भी क्या सकता था। हाँ आनंद बोला, यूं समझो कि एक सौगंध, एक वादा, और वो यह है कि मैं तुम्हें जीवन भर उतना ही प्यार करूंगा जितना आज करता हूं। उपहार अच्छा है और मैं चाहता हूं कि तुम भी मुझे यही उपहार दो। वचन दो कि हमारे प्रेम में कभी कोई कमी ना आएगी। तुम मुझे भविष्य में भी उतना ही चाहोगी जितना आज चाहती हो। भविष्य का क्या पता? क्यों? भविष्य एवं वर्तमान के बीच अंधकार की बहुत बड़ी दीवार होती है। वर्तमान में बैठकर भविष्य को देखना बहुत कठिन होता है। अतः भविष्य में क्या होगा कोई नहीं जान पाता। फिर भी मैं कोशिश करूंगी कि ऐसा हो, हम दोनों एक दूसरे को यूं ही चाहते रहें। ऐसा ही होगा मनु, ऐसा ही होगा, आनंद ने कहा और इसके साथ ही उसने मनु के ओठों से अपने ओठ सटा लिए। मनु ने आंखें मूंद लीं। उसके उमोठों पर अब दूर दूर तक भी मुस्कुराहट न थी। निखिल ने फिल्म का प्रिंट देखा और इसके उपरांत वह खुश होकर पाशा से बोला, thank you mister Pasha. Film अच्छी है ना सर? अच्छी ही नहीं, बहुत अच्छी। हमारी ये फिल्म हांगकांग में तहलका मचा देगी। अब आप ऐसा करें कि इसी सप्ताह दूसरी फिल्म की तैयारी शुरू कर दें।
सर, स्क्रिप्ट तो उसी की रहेगी ना? मिस्टर पाशा, इस प्रकार की फ़िल्मों के लिए स्क्रिप्ट का कोई महत्व नहीं होता। कहानियाँ सभी एक जैसी होती हैं और उद्देश्य भी एक ही जैसा होता है। मैं समझ गया सर। गुड, अब आप जा सकते हैं। पाशा फ़िल्म का प्रिंट लेकर बाहर चला गया। उसके जाते ही गोपीनाथ आ गए। निखिल ने अभिवादन के उपरांत उनका स्वागत किया। आइए अंकल, बैठिए। निखिल, गोपीनाथ बैठकर बोले, मुझे तुमसे बहुत बड़ी शिकायत है। वह क्या अंकल, तुम मनु के विवाह में क्यों नहीं आए? आपकी यह शिकायत उचित है, किंतु विश्वास कीजिए मैं उस दिन शाम की फ़्लाइट से हांगकांग चला गया था। काम ही कुछ ऐसा था। आशा है इस अपराध के लिए आप मुझे माफ़ करेंगे। नहीं, अपराध जैसी बात नहीं निखिल। असल में तुम्हारी अनुपस्थिति मुझे पूरे दिन खलती रही। चलिए कोई बात नहीं, निखिल ने कहा, फिर कुछ सोचकर बोला, आपका काम कैसा चल रहा है? ठीक है, और आशा भी है कि ठीक समय पर पूरा भी हो जाएगा। मैं अगले सप्ताह आठ दस आदमी और बढ़ा रहा हूँ। पैसे संबंधी कोई समस्या हो तो आप सक्सेना जी से चेक ले लें, मैंने उससे कह दिया है। नहीं, अभी ऐसी कोई समस्या नहीं, गोपीनाथ ने कहा। निखिल ने चपरासी को बुलाकर उससे कॉफ़ी लाने के लिए कहा और फिर एकाएक बोला, अंकल, एक शिकायत तो मुझे भी है आपसे। मुझसे? वह क्या? मैंने सुना है आपने सेठ जानकी दास से पाँच लाख का ऋण ले रखा है और मनु के विवाह के लिए भी दो लाख का ऋण लिया है। हाँ, गोपीनाथ बोले, किंतु विवशता थी। पिछले एक वर्ष में इतना घाटा उठाया कि ऋण लेना पड़ा, कोठी गिरवी रखनी पड़ी। मनु के विवाह के लिए भी मेरे पास कुछ नहीं था, अतः दो लाख का ऋण विवाह के लिए लेना पड़ा। काम अच्छा चल गया तो उतर जाएगा। हम्म, इस समय कितना कर्ज है आप पर? कुल मिलाकर सात लाख और ब्याज मिलाकर साढ़े सात लाख मान लो। आप इस विषय में मुझसे भी तो कह सकते थे। एक बार सोचा भी था, किंतु साहस ना हुआ। साहस आपको करना चाहिए था अंकल, मैं तो आपके बेटे के समान हूँ, मुझसे कैसा संकोच। इतना कहकर निखिल ने इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और सक्सेना से कहा, मिस्टर सक्सेना, गोपीनाथ जी को साढ़े सात लाख का चेक दे दें इसी समय। कहते ही उसने रिसीवर रख दिया। गोपीनाथ उसे अचरज एवं अविश्वास से देखने लगा। बात प्रसन्नता की थी, किंतु अविश्वास पूर्ण भी। निखिल एक दिन उसका ऋण, समस्त ऋण चुका देगा, ऐसा तो वह ख्वाब में भी नहीं सोच सकते थे। तभी रिसीवर रखकर निखिल ने उससे कहा, अंकल, मैं आपको साढ़े सात लाख का चेक दे रहा हूँ। जानकी दास का ऋण आप आज ही चुका दीजिए। लेकिन लेकिन तुमने ऐसा क्यों किया निखिल? मैंने अपनी ओर से कुछ नहीं किया अंकल। मेरे पास पैसा था और आप कर्ज के बोझ से दबे थे। ऐसे में आपको चिंता मुक्त करना मेरा फ़र्ज़ था। मैं तो केवल आपको चिंता मुक्त किया है। उसी समय सक्सेना चेक लेकर आ गया। निखिल ने सक्सेना से चेक लेकर गोपीनाथ को दिया और बोला, लीजिए अंकल, और कुछ मत सोचिए। निखिल निखिल तुम तो वास्तव में देवता निकले। मैं मैं तुम्हारे इस उपकार को कभी नहीं भूल पाऊंगा, लेकिन यह रकम मैं चुकाऊंगा कैसे?
उसकी आप चिंता ना करें। तभी चपरासी कॉफ़ी ले आया। कॉफ़ी पीकर गोपीनाथ चले गए। निखिल ने शिल्पा को बुला लिया। शिल्पा उसकी सेक्रेटरी ही नहीं, सब कुछ थी। निखिल उसे लेकर दूसरे कमरे में पहुंचा और सोफ़ा कम बेड पर लेटते हुए बोला, बहुत थक गए हैं शिल्पा, सेवा बताइए सर। सेवा तुम भली प्रकार जानती हो, कुछ गाओ कुछ गुनगुनाओ, कुछ अपनी कहो कुछ हमारी सुनो। आप बहुत रोमांटिक हैं सर। थे, निखिल बोला, किंतु पिछले कई दिनों से ऐसा लग रहा है जैसे हम सब कुछ भूलते जा रहे हैं। हमें हमें चैन नहीं है शिल्पा, हमें एक पल के लिए भी चैन नहीं है। मनु के कारण? ठीक समझी तुम, उसी के कारण। उसी ने ये उलझनें पैदा की हैं हमारे दिमाग में। दुख तो इस बात का है कि हमने जीती हुई बाजी हार दी है, हमने उसे हमेशा के लिए खो दिया है। यदि हम चाहते तो उसकी शादी रुक सकती थी, वह हमारी दुल्हन बन सकती थी। शिल्पा अलमारी से पीने का सामान निकालने लगी। बोली, आपने ऐसा क्यों नहीं चाहा? सोचते थे। निखिल उठा और दीर्घ निश्वास खींचकर बोला, हम उसे भूल जाएंगे। ख्वाब की भांति देखा और भुला दिया। हमने यह भी सोचा था कि शायद हम उसे सिर्फ नीचा दिखा रहे हैं, शायद हम उसे बीते हुए दिनों पर पछताने पर विवश कर रहे हैं और हम उसे बिल्कुल भी नहीं चाहते। यह तो हमने उसके विवाह के पश्चात जाना कि हम उसे आज भी कितना चाहते हैं। इतना कहकर निखिल नीचे उतरा और उसने सड़क की ओर खुलने वाली खिड़की खोल दी। शाम बड़ी तेजी से डूबती जा रही थी। तभी शिल्पा उसके समीप आई और बोली, सर, क्या आप अपनी ये पीड़ा मुझे नहीं दे सकते? कुछ पीड़ाएं बांटी नहीं जा सकती शिल्पा, उन्हें सिर्फ महसूस किया जा सकता है। आप सोचते हैं मैं आपसे प्यार मांगूंगी? नहीं सर, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वैसे भी आप प्यार पर विश्वास नहीं करते। आप विश्वास करते हैं इस बात पर कि संसार में जो कुछ है सिर्फ दौलत है। मैं तो आपका मन बहलाने की बात कर रही हूँ, आपकी पीड़ाओं को बांटने का काम कर रही हूँ। आप प्रयास करेंगे तो मेरे साथ आपकी पीड़ाओं को कुछ कम कर देगा। निखिल ने इस बार कुछ ना कहा। शिल्पा ने उसकी ओर गिलास बढ़ा दिया। गिलास लेकर निखिल ने खिड़की बंद की और बैठ गया। शिल्पा ने अपने ऊपरी वस्त्र उतार दिए। अपना कर्तव्य वह जानती थी। निखिल ने उसे इसी शर्त पर नौकरी दी थी। फिर जब निखिल अपना गिलास खाली कर चुका तो वह उसकी गोद में लेट गई और बोली, अब छोड़िए भी सर, और मेरी आंखों में देखिए। इन आंखों में वह सम्मोहन नहीं तो फिर मेरे इन गुलाबी ओठों को देखिए सर। तुम्हारे ये ओठ बहुत सुंदर हैं शिल्पा, बहुत शुर्क हैं, किंतु इनमें वह मधु नहीं जो मेरे जैसे इंसान की प्यास बुझा सके। और मेरे यह यौवन पुष्प। शिल्पा ने निखिल का हाथ अपने वक्ष पर रख लिया। निखिल बोला, इसमें वासना का तूफान तो है, किंतु आत्मा का समर्पण नहीं।
शिल्पा क्रोध से तड़प उठी, अपमान से उसका रोम रोम चीख उठा। फिर भी शांत स्वर में उसने कहा, आश्चर्य है सर, मेरे पास आपके लिए कुछ भी नहीं है और फिर भी आप, तुम्हारे पास वह खूबसूरत जिस्म है जो हमारी वासना की प्यास बुझा सकता है, किंतु तुम्हारा ये जिस्म हमारे हृदय में उफनते प्यार के तूफान को शांत नहीं कर सकता। अच्छा होगा कि तुम सिर्फ अपने जिस्म को याद रखो और प्यार की भाषा को भूल जाओ, निखिल ने कहा और इसके साथ ही उसने शिल्पा को अपनी बाहों में भर लिया। शिल्पा भी कुछ कहने का साहस ना कर सकी। मनु अपनी ससुराल में तीन दिन रही और इसके पश्चात आनंद के साथ अपने पिता के पास आ गई। आनंद के पैतृक मकान में केवल दो कमरे थे और दो कमरों में दो परिवारों का निर्वाह वैसे भी कठिन था। इसके अतिरिक्त बेटी के विवाह के पश्चात गोपीनाथ भी अकेले रह गए थे और आनंद को उनके विषय में भी सोचना था। गोपीनाथ को आनंद के इस निर्णय पर प्रसन्नता हुई। उसी शाम खाने की मेज पर गोपीनाथ ने निखिल का विषय छेड़ दिया और आनंद को संबोधित करते हुए कहा, मनुष्य अपने जीवन में कभी कभी बड़ी विचित्र भूलें कर बैठता है। उनमें एक भूल यह भी होती है कि जो लोग हमारे आसपास होते हैं हम उन्हें पहचानने में गलती कर बैठते हैं। मनु बोली, पापा, मुझे तो यह लगता है कि आप भी आनंद की तरह दार्शनिक बनते जा रहे हैं। नहीं बेटी, यह दर्शन नहीं बल्कि एक सच्चाई है। और इस सच्चाई का संबंध किससे है? निखिल से। निखिल का नाम सुनते ही मनु के खाने पर चलते चलते हाथ रुक गए। उसने कनखियों से आनंद को देखा। आनंद इन सब बातों से बेखबर चुपचाप खाने के कौर तोड़ रहा था। गोपीनाथ कहते रहे, मैं निखिल के पूरे परिवार को जानता हूँ। मुझे उसमें एक उसके परिवार में कोई भी दोष नजर नहीं आया। कमी थी तो सिर्फ यह कि निखिल के पिता एक बैंक कर्मचारी थे और निखिल की माँ एक पब्लिक स्कूल में आया की हैसियत से काम करती थी। इसके अतिरिक्त इसकी बड़ी बहन भी एक पब्लिक स्कूल में टीचर थी और छोटी बहन कॉलेज में पढ़ती थी। निखिल का भाई ना तो पढ़ता था और ना ही कोई काम करता था। आनंद ने कहा, पापा, यह तो आप उसकी आर्थिक स्थिति के विषय में बता रहे हैं। इसका अर्थ यह तो नहीं है कि उसके परिवार में अथवा उसमें कोई दोष था। दोष यह था कि मेरी और उसके परिवार की हैसियत में धरती आसमान का अंतर था। मेरा विचार है आपकी और निखिल के पिता की अच्छी जान पहचान होगी। हाँ, जान पहचान थी। वे लोग कभी कभी यहाँ आते भी थे, किंतु मेरे हृदय में उन लोगों के लिए कोई सम्मान न था। छोड़िए भी पापा, बात के विषय को रोकने के उद्देश्य से मनु बोली। उसे भय था कि कहीं पापा उसके एवं निखिल के संबंधों की चर्चा न कर बैठें। मैं कुछ और कह रहा था। कुछ और? हाँ, मैं यह बताना चाह रहा था कि मैंने जिस व्यक्ति को हमेशा घृणा की दृष्टि से देखा वही मेरे जीवन में फरिश्ता बनकर आया। निखिल ने न केवल मुझे अपने स्टूडियो का ठेका दिया, बल्कि मुझे जानकीदास का ऋण चुकाने के लिए साढ़े सात लाख रुपए भी दिए। मैं तो नतमस्तक हो गया उसके सामने, मानो उसने मेरा जीवन ही नहीं मेरी आत्मा भी खरीद ली हो। यदि वह आयु में मुझसे छोटा ना होता तो मैं उसके पांव पकड़ लेता।
यह सुनकर मनु को प्रसन्नता हुई, जबकि आनंद का चलता हाथ रुक गया। वह बोला, वास्तव में आश्चर्यजनक बात है, और उससे भी आश्चर्यजनक बात यह है कि चपरासी का बेटा एकाएक इतना बड़ा आदमी कैसे बन गया। सब ऊपर वाले की माया है आनंद बेटे। वह जब देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है। उसे भिखारी को बादशाह बनाने में देर नहीं लगती। निखिल का एक रिश्तेदार उसके नाम करोड़ों की संपत्ति छोड़ गया था। ओ, किंतु यह साहब स्टूडियो किस लिए बनवा रहे हैं? निखिल फ़िल्म निर्माता बन गया है। फ़िलहाल तो वह विज्ञापन फ़िल्में बना रहा है, किंतु आगे चलकर वह बड़े बजट की फ़िल्म बनाने वाला है। लड़का मेहनती है और काबिल भी। मैं समझता हूँ उसे कामयाबी ज़रूर मिलेगी। आनंद ने इस बार कुछ न खाया। खाना समाप्त होने पर गोपीनाथ अपने कमरे में चले गए। आनंद एवं मनु भी कमरे में आ गए। कमरे में आकर आनंद ने मनु से पूछा, मनु, तुम तो जानती होगी उसे? किसे? निखिल को? कुछ अधिक नहीं कभी कभी आते थे। वैसे यह आश्चर्यजनक बात है। क्यों? एक चपरासी का बेटा रातों रात करोड़पति बन जाए। मनुष्य का भाग बदलते देर नहीं लगती। इतना कहकर मनु ने एक पत्रिका उठाई और बिस्तर पर लेट गई। आनंद ने विषय बदलकर कहा, इजाज़त हो तो मैं प्रोफेसर भटनागर से मिलाऊं? इसमें इजाज़त कैसी? कोई आवश्यक काम हो तो मिलाओ, लौटना कब है? एक घंटा तो लग ही जाएगा। ठीक है। फिर आनंद चला गया और मनु उठकर फ़ोन के समीप आ गई। आज चार दिन बीत गए थे, निखिल का कोई समाचार न मिला था। उसने रिसीवर उठा लिया, किंतु नंबर डायल करने से पूर्व हृदय को झटका सा लगा। अंतरात्मा ने जैसे पूछ लिया, क्या कर रही है? निखिल से पूछना चाहती हूँ, वह कैसा है? निखिल से तेरा क्या रिश्ता है? वह मेरे जीवन का पहला प्यार है। झूठ बोल रही है तू। यदि वह तेरे जीवन का पहला प्यार होता तो क्या तू उसके प्यार को यूँ ठोकर मार देती, घृणा करती उससे? इस आवाज़ को दबाने की कोशिश करते हुए मनु ने कहा, निखिल से मैंने कभी घृणा नहीं की। क्यों? तेरा उसकी ओर से मुँह फेर लेना, यह कहना कि भविष्य में तुम मुझसे कभी ना मिलोगे और फिर उसे भुलाकर आनंद से प्रेम करना, यदि यह घृणा ना थी तो क्या था? मैं पापा के निर्णय के कारण विवश थी। तू चाहती तो पापा के निर्णय को बदल भी सकती थी। उन्हें तेरी हट के आगे झुकना पड़ता, किंतु तूने ऐसा ना किया। कारण यह था कि तू निखिल की गरीबी को स्वीकार करने को तैयार न थी। तुझे निखिल की तो ज़रूरत थी, किंतु उसकी निर्धनता की नहीं, और इसी निर्धनता के कारण तूने उससे घृणा की। इसी निर्धनता के कारण तूने उससे मिलना उचित न समझा। और आज आज जब तू उसे एक अमीर युवक के रूप में देख रही है तो तेरे हृदय में उसके लिए प्यार उमड़ रहा है। उससे मिले बिना तुझे चैन नहीं। क्या इसका अर्थ यह नहीं कि तू निखिल से नहीं, उसकी दौलत से प्यार करती है? नहीं, चीख सी पड़ी मनु, बोली, यह सब झूठ है, यह सच नहीं। मैंने निखिल की दौलत से नहीं, निखिल से प्यार किया है। मेरे हृदय में उसके लिए आज भी उतना ही प्यार है जितना पहले था।
अंतरात्मा जोरों से हंस पड़ी। मनु ने घबराकर रिसीवर रख दिया और यूं हांफने लगी मानो मीलों से भागकर आई हो। तभी फोन की घंटी बजी। मनु ने शीघ्रता से रिसीवर उठाया, बोली, हेलो, मनु बोल रही हूँ। मैं निक्की बोल रहा हूँ मनु, तुम्हारा निक्की। ओ, मनु के ओठों से निकला। बोली, कैसे हो तुम? बीमार हूँ मनु। माय गॉड, मनु घबराकर बोली, कौन सी बीमारी लग गई? दिल की। और जानती हो यह बीमारी मुझे किसने दी? तुमने, तुम्हारे प्यार ने मनु। आज मेरे जीवन में सब कुछ है, दौलत भी और इज्जत भी, किंतु इसके बावजूद भी तुम्हारी कमी खल रही है। यूं लगता है मानो विधाता ने मुझे सब कुछ देकर भी कुछ न दिया हो। ऐसा ना कहो निक्की, ऐसा ना कहो। यह मत सोचो कि मैं तुम्हारी नहीं, मैं पराई हो गई तो क्या, किंतु मेरा प्यार तो आज भी तुम्हारा है। फिर कमी कैसी? लोग एक दूसरे से दूर रहकर भी तो प्रेम करते हैं, दूर दूर रहने से प्रेम तो नहीं मिट जाता। यही सोचकर तो अपने आप को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ससुराल से आज ही आई हो ना? हाँ, और अब मैं यहीं रहूँगी, सदा के लिए यहीं। तुम आओ ना किसी दिन, दोपहर के समय आना। आनंद सुबह दस से साय चार बजे तक कॉलेज में रहता है। आऊँगा मनु, किंतु कल तो तुम्हें आना पड़ेगा। जानती हो क्यों? क्योंकि कल मेरा जन्मदिन है। आनंद से कुछ भी कह देना और संध्या को ठीक पाँच बजे रोशनी बाग में मिलना। हम लोग कहीं दूर चलेंगे। तुम तुम आओगी ना मनु? मैं आऊँगी निक्की, ज़रूर आऊँगी। तभी दूसरी ओर से संबंध विच्छेद हो गया और मनु ने निश्वास लेते हुए रिसीवर रख दिया। तो दोस्तों, इस प्रकार अभिशाप उपन्यास का पहला भाग समाप्त हुआ। आशा करता हूँ आपको यह उपन्यास अवश्य पसंद आ रहा होगा। तो यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि यह उपन्यास आपको कैसा लग रहा है। धन्यवाद।